हेलो एब्रिवन, वेरी वाउम वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल तो आज हम फटा फट से इस वीडियो के अंदर हम सीखेंगे वेलेंस बॉन्ट थियोरी ये कॉडिनेशन कंपॉंड क्लास 12 का टॉपिक है वेलेंस बॉन्ट थियोरी टोटल तीन थियोरी हैं इस चैप्टर के अंदर कॉडिनेशन कंपॉंड से रिलेटेड एक है वेलेंस बॉन्ट थियोरी एक है वेलेंस बॉन्ट थियोरी और एक है क्रिश्टल फिल्ट थियोरी वेलेंस बॉन्ट थियोरी उतनी इंपोर्टेंट है नहीं और हमसे इसमें पूछा है कि बताओ इसका hybridization क्या होगा हमें इसकी hybridization बतानी है ठीक है हमें यह बताना है कि यह inner orbital है कि आउटर orbital है inner and outer बताएंगे हम साथ यह साथ हम इसकी magnetic property बताएंगे कि यह paramagnetic है कि diamagnetic है और हम इसका high spin and low spin बताएंगे ठीक है high spin and low spin तो उसके बारे में बात करते हैं तो उसको समझने से पहले हमें यहाँ पे जो हमारा central metal item है उसका हमें atomic number पता होना चाहिए कि यह जो यहाँ पे कोबाल्ट दे रखा है यह कोबाल्ट का atomic number के है क्योंकि सारा खेल फिर यहीं से start होता है ठीक है तो जो हमारा कोबाल्ट है उसका atomic number हम पता करते हैं तो कोबाल्ट जो है हमारा इसका atomic number होता है 27 ठीक है 27 इसका atomic number होता है और तो इसका electronic configuration हो जाएगा argon AR 4S2 3D 7 यह होता है हमारा कोबाल्ट तो अभी पहले हम इसका यह लिखते हैं इसका atomic number second step में हमें इसका oxidation state निकालना होता है तो इसका oxidation state निकालते है कोबाल्ट का oxidation state कैसे निकालेंगे इस compound में कोबाल्ट का निकालना है तो इसको X मान लो X and यह ammonia का होता है zero और overall दे रखाए प्लस 3 तो X आजएगा प्लस 3 मतलब मतलब यह है मतलब यह कि कोबाल्ट अब तीन electron लूस करने वाला है लेकिन हमें कैसे पता चला ammonia का zero है different type के ligands होते हैं कुछ होते है neutral ligands कुछ होते है negative ligands कुछ होते है positive ligands तो मैंने एक यहाँ पर बना रखा एक तरीका याद करने का इसमें मैंने सबके उपर चार्ज लिखा हुआ है तो यहाँ पर NS3 पर कोई चार्ज ने लिखा मतलब कि वो न्यूट्रल है जिरो है यह नीचे वाले strong field ligands है उपर वाले weak field ligands है अभी समझाऊँगा कि strong और weak से क्या लेना देना है ठीक है यह ट्रिक है यह आप देख लेना अगर मैं कोबाल्ट की कोबाल्ट का प्लस 3 लिख हूँ तो प्लस 3 में क्या show करेगा तीन electron छोड़ेगा तो दो electron S से जाएंगे और एक electron D से जाएगा तो यह हो जाएगा 3D6 and 4S0 तो यह कहानी कुछ इस तरीके से होगी D सब शेल के अंदर 5 orbitals होते हैं तो इसमें अभी फिलाल 6 electron है क्योंकि एक निकल गया यह रहे और हमारा 4S तो पूरा खाली पड़ा है and 4P वो भी पूरा खाली पड़ा हुआ है ठीक है अब क्या होगा अब 6 ammonia है 6 ammonia are going to approach तो जब वो अप्रोच करेंगे तो क्या होगा देखते हैं तो ammonia कहां आता है देखते हैं ammonia यहां पर है तो यह strong field लाइगेंड है NS3 तो अगर NS3 strong field लाइगेंड है तो उसकी वज़े से pairing हो जाएगी इन electrons के बीच में यह आपको table देखनी पड़ेगी यह strong field लाइगेंड है तो अगर यह strong field लाइगेंड है तो इसकी वज़े से यहां pairing हो जाएगी और pairing होने के बाद यह कैसे देखेगा वो मैं दिखाता हूँ आपको अब कौन strong है कौन weak है तो वो spectrochemical series से याद करना होता है तो मैंने ऐसे trick बना रही है जो मैंने भी आपको नीचे दिखाया वो स्क्रॉल करके तो आप वो trick से देख लेना ठीक है अब यहां पर जो यह electron से इनकी pairing हो जाएगी कुछ इस तरीके से यह दो तो पहले से साथ थे यह दोनों साथ आ जाएंगे और यह दोनों साथ आ जाएंगे ठीक है अब हमारे पास यह space कुछ available हो गए जिन में हमारे ns3 आ सकते हैं यह दो d orbital 1 ns3 यहां आएगा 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 और 1 ns3 यहां आएगा ठीक है तो 6 ns3 आ गए अब हुआ क्या यहां पर यहां पर यह सीखने को मिला हमें D के 2 orbital, S का 1 orbital और P के 3 orbital involved हो रहे हैं यह देखो ना, D के 2 orbital, S का 1 orbital और P के 3 orbital तो इसकी hybridization हो गई, DSP3, ठीक है तो hybridization बताते हैं हम ऐसे देखकर hybridization हो गई, D2SP3, मैंने कलती से D बोल दिया पहले, D2SP3, ठीक है, D2SP3 अब यह inner orbital है की outer orbital है, अच्छा इसकी geometry होगी, geometry होगी, octahedral geometry, octahedral होगी, अब inner orbital है की outer orbital है, यह कैसे बताते हैं अभी फिलाल, principle quantum number 4S और 4P स्टार्ट हो रहा है principle quantum number 4 स्टार्ट हो रहा है, लिकिन जो D orbital use में आया है वो एक पहले वाला आया है, मतलब अंदर वाला D orbital use में आया है N-1D use में आया है, अगर अंदर वाला D orbital इस्तमाल में आता है तो इसको बोलते है inner D, inner orbital complex बाहर वाला D orbital इस्तमाल में अगर आता, वैसे तो आया है नहीं 4D वाला अगर यूज में आता तो उसे कहते है outer orbital complex ठीक है तो इसको बोलेंगे हैं inner orbital complex inner orbital complex दूसरी बात हुई पैरागनेटिक है कि डाय मेंगनेटिक है अगर सारे electron paired हैं एक भी electron unpaired नहीं है सारे electron paired है तो इसको बोलते हैं diamagnetic diamagnetic compound वो होते हैं जो magnetic field से repel करते हैं तो यह magnetic field के तरफ attract नहीं होगा repel करेगा क्योंकि सारे electron paired हैं अगर एक भी unpaired होता तो इसे हम paramagnetic कहते हैं high spin के low spin अगर electron unpaired है तो high spin अगर एक भी electron unpaired नहीं है तो low spin यहाँ पे एक भी electron unpaired नहीं है तो यह कहलाएगा low spin ठीके और अगर मैं इसका नाम लिखना चाहूँ तो नाम भी लिख देता हूँ इसका नाम होगा हेक्जा हेक्जा अमाइम कोबाल्ट औक्टिशन स्टेट 3 और आयन यह इसका नाम होगा ठीक है तो यह होती है वेलेंस बॉण तियोरी अगर आपको अभी भी कोई डाउट है और यह आप याद कर ले ना स्पेक्ट्र केमिकल सीरीज आपको कुछ पूछना हो कोई डाउट हो तो आप कॉमेंट सेक्शन में से पूछ सकते हैं ठीक है थैंक यू सो मच फोर वाचिंग दिस वीडियो